संत श्री महराज का 148 वा जनमोच सव धूमधाम से मनाया नमश्कार आप देख रहे हैं दा खबरदार नियूस तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुक और बड़ी खबर पर सचता अभियान के जनक रजक समाज के आराध्य देव संत शिरोमणी गाडगे महराज का 148 वा जनमोच सव धूमधाम से संतर श्री गाडगे जनमोच सव समिती सर्व रजक समाज उजयन के द्वारा मनाया गया करेक्रम के प्रथम चरण में एलजी भारगव नगरुधान में सित संत शिरोमणी की प्रतिमा पर उजयन के प्रथम नागरेक महापौर मुकेश जी तटवाल द्वारा मालयारपणवा भारती की गई टतपस्चात रैली को हरिजंडी देकर रवाना किया गया जो शहर के प्रमुख मार्गों से होती हुए शर्मा परिसर पर समाप्त होई करेक्रम के दुती अचरण में समाज के प्रतिभावन बच्चों का एवम समाज सेवियों का सम्मान किया गया करेक्रम में मुख्यातिती के रूप में राजसबा सांसदव संत श्री उमेश बालक नाज जी महराज विशिशातिती के रूप में रास्टी स्वेसेवक संग सामाजिक समर्सता की प्रमुख श्रीमती राश्टी अमान वदिकार आयो के सयुक्त सचेव श्री दीपक कुमार जी बनूरिया एवम मैसी सदस्य रजत जी महता एवम अखिल भारतिय धोबी महासंग यूवा प्रकोस्ट के पूर्व रास्टी अद्यक्ष केलास जी करो जी एवम अखिल भारतिय धोबी महासंग के रास्टी उपाध्यक्ष एवम सत्य नारायन मंदिर समिती मालवियर रजक चौरासी पंचायत के अध्यक्ष श्री मनुज जी सुल्ताने थे रजसबासांसद परंपूज बाल योगी संत श्री उमेशनात जी महराज उपस्ते थे अपने उद्बोधन में संत श्री ने कहा क समाज के सभी सदस्यों को सबी समाज जनों को अपने नाम के साथ गाड़ के महराज का नाम जोड़ने की बाथ कही इस अबसर पर राजसबासांसद ने दिखभरदार न्यूज से विशेश बाचीत की एवम समाज को अनुसूचित जाती का दरज़ा दिलाने पूरे मद्धि प्रदेशक में अपने को लेकर आश्वासन दिया कारिक्रम में दखबरदार न्यूस के पत्रकार नीरे शिमालविय का विशेश सम्मान किया गया इसका इसकारिक्रम में लगबग 2000 व्यक्ति सम्मलित हुए एवं भंडारा महाप्रसाद के रूप में ग्रेंड किया गया कारिक्रम मंच का संचालन सचे वहितेश मालविय ने किया कारिक्रम में मुख्य रूप से अध्यक्ष पंकज जी सोलंकी संरक्षक स्री चंदू जी पहलवान प्रभारी श्री स्याम जी साकोनिया श्री नरेंद्र जी खाटवा प्रवक्ता निलेश जी बिलोधिया महमंत्री राम जिलाल खलोटिया कोशाद्यक्ष कृष्णा दोवडिया मुकेश नारोलिया प्रेमचंद्र नाहर यश्वन्त नारोलिया विपिन लशकरी तरोन लशकरी सुमित लशकरी सुनू अंबोधि योगेश सुनील जीतू बिज्वा दिनेश पर्मार धर्मेंद्र सिसूधिया सतीश सिल्वानिया अंकेत खाच्व महेश मालवी आधिकारी करताओ पस्ति थे अधर्मिक नगरी उज्जेद में राष्ट्री संत शंत श्रीगाडगेजी महाराज का 148 वा जन्मोत से बड़े ही हर सुल्दास के साथ मनाया गया यहां पर एक वहन रेली आयुजित की गई साथ ही परिचे सम्मिलन और प्रतिवा संबान समारों आउजित किया गया है साथ ही विशेश अतीति के रूप में उमेश्टनाज जी महाराज जो के राज्यसभा सांसा थे आज उपस्तिद हुए और आई जानते हैं सुबे सभी तह किस किस प्रकार के प्रोग्राम हुए है कितने वर शो चुक है इस प्रोग्राम को उच्जियर ने कितने वर शो चुक है आपको बढ़ते हैं तो इस बार के सा रहा है आप देखी रहे हैं यहां पर विशेश अतीति आया चाहाट योगी जी और उन्होंने जो इस समाज की एक सबसे बड़ी विडम बना कहेंगे जो कि आप हमेशा बड़े से बड़े अतीतियों को बुलाते हैं और आप ही का एक मुद्दा है अनुसीत जाती का मुद्दा जो आज तक सालुनी हुआ है यहां पर हम आपको बताना चाहेंगे दर्शकों को कि पूरे मद्द्रदेश में आधे आधे को यहां पर आधे वर् प्रकार की यहां पर विडंबना इस्तिती है वो चली आ रही है इनकी मांग जो है वो कभी बूरी नहीं हो पाती है और आज जब खबरदार की डीम ने अभी योगी जी से बात की तो उन्होंने एक आश्वशन दिया है कि अगर सभी लोग एक जूट होकर उन तक यह बात प अधिकार एवं समाजिक नाय और भायरत सरकार से उन्हें भारत बर्स का जान सेकेट्री हों जैसा कि आपने कहा कि उमेश नात योगी माराज जी जो कि इस पुर्जेन नगरी से हैं और साथ में राज्य सब्सक्राइब मध्य प्रदेश से अभी अभी चुने गए आपका प 1857 से पहले से हम लोग देश आजाद हुआ और उस समय से भारत की अनुसूची ते राजपत्र जाती में अनुसूची जाती में हम आते हैं 12 राजपत्र में हम नहीं आते हैं बाकी 18 राजपत्र में हम लोग आते हैं मध्य प्रदेश में अनुसूची जाती गुपाल राइशन और शीहोर में आने के उपरांत भी जबकि भारत के राजपत्र में उनकी कंडीका धारा के अनुसार जहां एक कसवा एक तैसीर एक जिल गता जयदी कोई आता है उसे अनुसूची जाती में मिलाएज यह मर्द्प्रदेश संके अनुसी ज़ाती में अने के बात भी हमारा चार बार प्रस्ता आसास की सरक्लिप पारित हो चुका है उसके बाद भी हमें मद्प्रदेश सरकार में अनुसुचित जाती से आने में अचुधा रखा है अब अगला कदम क्या होगा आपका सरकार बदल चुकी है अब नए मुक्यमंत्री जी आ चुके हो और अभी योगी जी ने वी कुछ बात कही है अब अगला कदम समाच कर जाओगा जो कि चार बार हमारा असास की संकल पारित हो चुका है इसे सिर्फ कोई इलीगल नहीं करना पूरा लीगल काम है जो कि उनकी अनुसुचा पर लगाकर भारत की संसद राजसवा में और लोकसवा में उमेश योगी राजसवा संसद से निवेदन है कि वे इस मांग को सवारे मद्द प्रदेश में जो हमारी एक सूत्री मांगे अनुसुची जाती में रजक समाज को मिलाया जाए जो कि भारत सरकार के राज़पत्र में है और नियमा अनुसार जिस तरह 1976 में राजिस्थान में एक अजमेर जिले के एक गाउन में अनुसुची जाती आती थी उस समय भारत के राष्टपती राजी जहिल सींग जी राष्टपती थे और उद्धान मंत्री इंद्रा गांधी थी जिन्हों ने कि वहां पर इमर्जेंसी लगने के बाद भी रजक समाज को अनुशूची जाती में मिलाया है अब लगता है आपको आपकी मांग पूरी हो जाएगी हम फिर भी हम संगर्शरत करते आए हैं और रजक समाज संगर्श अंतिम सास्तक करता रहे हैं आज हरसल वास्त का दिन है आपकी समस्याबों हमने उठाया और आगे भी आप प्रयास रहत रहेंगे लेकिन रजक समाज की जो संत गाड़ के बाबा की जहनती है वह बड़ाई धूमधाम से बनाई गई है और इसमें क्या क्या खास रहा आईए जानते हैं आज कि जएंति में क्या क्या खास रहा है और कि पुल्ट बहुत सारे प्रोग्राम बहुत अधुद्पूर्व था आप देख रहा है उद्जेन से तक खबरदार नियुस के लिए निलेश मालविया की रिपोर्ट सच्छता का संदेज देने वाले गाडगे बाबा का रजक समाज 148 वी जैनती पूरे भारत नहीं अपितु विश्व में मना रहा है यह हमारा सुभाग्य है कि भारत के प्रसिद्ध जोतिलिंग महाकाल के आंगन में आज जो यह आयजन किया जा रहा है सर्व रजक समाज के तत्वा उधान में हमारे लिए सोभाग्य का शण है कि आज रजक समाज का बच्चा बच्चा अपने को गुरानवित मान रहा है कि उनके राश्चंत की आज 148 वी जैनती दूम दाम से मनाई जा रही है सर्व प्रतम में जिस इस्तान पर खड़ा हूँ गाडगे बाबा की प्रतिवा से हमारी रेली स्टार्ट होगी शाहर के मुख्यमार्गों से रेली घुमती हुई शर्मा परिसर में संपन्न होगी वह परिचे संबेलन होगा प्रतिवा संबान समारों होगा और समाज में विशिश्च कारे करने वाले महानुबाओं का रजक समाज के बंदूओं का संबान किया जाएगा आपका शुबनाम मेरा नाम मनोष सुल्तान अध्यक्ष स्री सत्नान मंदिर चोरासी पंचायत मद्ध प्रतेसमालवी रजक समाज उजन ने अचे गाड़के महाराज की है गाड़के जी महाराज की है परमपुजनिये, प्राटपैस्वनिये, बंदनिये, गाड़के जी महराज को पढ़ाम करता हूँ और आप सब लोगों को इसे इसकर मंच के जितने वीज़ वर्दी जी है उनको भी और बाहर आवा जा रहे हैं तो भो भी इस बात को ध्यान से सुने कि हमारा ये जो रास्त है जिस देश में हम रहते हैं उसको भारत बोलते हैं और भारत रास्त में जितने भी मानोव समाज के जो लोग रहते हैं वो सब हम जो है रीशी मुनियों की संता हैं संत महात्पाओं की संता हैं और कभी-कभी में देश के बड़े मंचों के भी ये बहुता हूं कि हमारा जो रास्त है आज के इस प्रोग्राम पुरी रूप रहा के बारे में अजकर का प्रोग्राम की सब्सक्राइब नियुक्ता है सब्सक्राइब करें हमारे देश को पर पाथ है कि अभी तो आपका जर्मी दीवसी बापा मारखाल से क्या प्रयाइपना करते हैं और आपको बहुत चुप्ता प्रिशिक करते हैं आप देख रहे हैं उच्जेन से खबरदार नियूज के लिए निलेश माल भी आजिलकों संत्य गाड़गे बाबा की 148 जयंति है इस लक्ष में आज गुरुजेव क्या कहने चाहते हैं संत्य गाड़गे जी महराज की 148 जयंति और यह भारत राष्ट जो है शंटों का राष्ट है और संतों के रास्ट में यहां पुरे भारत की कोई भी ऐसी जाती नहीं है कि जिस जाती में संत प्रकट नहीं हो आज गुरे देश को ये मालुम पड़े कि जिसको लोग ये बोलते हैं कि कपड़ा धोने वाला है या धोबी घाट बोल देते हैं तो उन सब को ये संदेश देना चाहता हूं कि उस परिवार में भी संत सिरुमनी घाट गेजी महराज का जन्म हुआ है और उन्होंने 148 साल पहले समाज के लोगों को एक जूट करने का काम किया है में आज उनकी पूम्ने इस्मरण आज उनकी जन्म जैनिती के उपलक्ष में समुस्य देश के गाडगे परिवार को मैं खूब सारा आशिरवाद देता हूं शुक्वामना देता अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें अबुलिंग